हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से देश को इंसानियत को शर्मसार करने वाली खबर सामने आई है और यह खबर Hyderabad से आ रही है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि Hyderabad में एक पड़ोसी ने छह साल की मासूम बच्ची के साथ बेरहमी से बलात्कार किया और उसकी हत्या कर दी। मासूम बच्ची का नाम चैत्रा बताया जा रहा है। अभी जो जानकारी सामने आ रही है उसके मुताबिक बच्ची को चॉकलेट का लालच देकर उसके साथ यह दुष्कर्म किया गया है। यह मामला सामने आने के बाद पूरे इलाके में दहशत का माहौल है और वही अब बच्ची के इंसाफ और आरोपी को कड़ी से कड़ी सजा देने की सोशल मीडिया पर मांगे की जा रही है। इसी के साथ social media, Facebook, Twitter, Instagram इत्यादि पर JusticeforChaitra trend कर रहा है। छह साल की मासूम बच्ची को क्या मालूम था कि यह दुनिया गंदी सोच वाले राक्षसों से भरी हुई है। जिस हैवान ने चैत्रा मासूम बच्ची के साथ बलात्कार किया उसका नाम राजू बताया जा रहा है और उसकी उम्र तीस साल है। पीड़िता के परिवार वालों की शिकायत पर आरोपी राजू को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि आरोपी ने नाबालिग बच्ची के साथ पहले दुष्कर्म किया, फिर उसे काट कर उसकी हत्या कर दी। सवाल यह है कि यह वास्तव में मानवीय है? देश में आप छह महीने, छह साल या फिर साठ साल की महिला कोई भी इन हैवानों से सुरक्षित नहीं है। देश के किसी न किसी कोने में हमें इस प्रकार की खबरें आए दिन सुनने को मिलती रहती हैं। बीते कुछ दिनों पहले मुंबई में बत्तीस साल की महिला के साथ दुष्कर्म किया गया था, जिसकी मृत्यु हो चुकी है। और यह एक मामला नहीं है, ऐसे रोज मामले सामने आते रहते हैं। आरोप करने वालों के जहन में पुलिस प्रशासन का बिल्कुल भी खौफ नहीं है। यही कारण है कि दिन प्रतिदिन इस प्रकार के मामलों में वृद्धि देखने को मिल रही है। Hyderabad पुलिस ने बलात्कार और हत्या के लिए धारा तीन सौ छिहत्तर और तीन सौ दो के तहत मामला दर्ज किया और आरोपी पर दो हज़ार बारह के P O C S O अधिनियम के तहत भी मामला दर्ज कर लिया गया है। शव को पोस्टमार्टम के लिए ओस्मानिया जनरल अस्पताल के मुर्दाघर में स्थानांतरित कर दिया गया। एक समाज को तभी सुरक्षित कहा जा सकता है तब वह बलात्कार मुक्त हो, लेकिन इसे सुरक्षित बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? हम युवाओं को इस देश को सुरक्षित बनाने के लिए एक साथ खड़े रहने की जरूरत है, आवश्यकता है। कोई भी दुख और पश्चाताप आत्मा को वापस नहीं ला सकता, लेकिन सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हुए आरोपी को सख्त से सख्त सजा दिला सकते हैं और सोई हुई सरकार की आंखें खोल सकते हैं। सोशल मीडिया पर इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस वीडियो को भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि JusticeforChaitra यानी कि चैत्रा को जस्टिस मिल सके और साथ ही साथ JusticeforChaitra hashtag का उपयोग करें ताकि चैत्रा को इंसाफ मिल सके। धन्यवाद।